हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मेनली प्रीवियस HPPSC Shimla के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के अपने शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, अब जैसा कि आपको पता है कि अब आपके जो आगामी एग्ज़ाम है JBT commission, SI conductor, panchayat auditor, JOIT post code नौ सौ पैंसठ और वेरियस एग्ज़ाम जो होंगे अब आपके वो HPPSC Shimla द्वारा कंडक्ट किए जाने हैं। तो अब उसके पॉइंट ऑफ व्यू से आज अब हम जो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे उनका जो लेवल होगा वो थोड़ा हाई होगा, क्योंकि HPPSC जो देखा होगा आपने आमतौर पर जो क्वेश्चन जो पूछ पूछते हैं वो थोड़ा डिफ़िकल्ट लेवल के होते हैं। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम कुछ हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आपने इन क्वेश्चन के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। पहले प्रश्न में बोल गई, चंगेज खान के आक्रमण के समय दिल्ली सल्तनत का राजा कौन था? ये आपको पता होगा, जो जब चंगेज खान ने आक्रमण किया था तो तब दिल्ली सल्तनत का जो राजा था वो इल्तुतमिश था। कौन था? इल्तुतमिश जो था वो गुलाम वंश का था, ये आपने याद रखना है। तो इल्तुतमिश, चंगेज खान के आक्रमण के समय दिल्ली सल्तनत का जो राजा था वो इल्तुतमिश था। अब अब इन क्वेश्चन को हम थोड़ा डिटेल में भी डिस्कस कर लेंगे ताकि यहाँ से निकलने वाले क्वेश्चन जो होते हैं वो आपको एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। बात करते हैं इल्तुतमिश के बारे में। तो आपको पता होगा इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार का कुतुब मीनार को बनवाकर पूरा किया था। अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है यहाँ से कि जो कुतुब मीनार है, कुतुब मीनार का जो निर्माण कार्य जो था वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने प्रारंभ किया था। ये आपने नोट कर लेना है। कुतुब मीनार का जो निर्माण कार्य था वो कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा प्रारंभ किया गया था, लेकिन इल्तुतमिश ने इसे कुतुब मीनार को बनवाकर पूरा किया था। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि कुतुब मीनार का जो कार्य था, निर्माण कार्य, वो किसने बनवाकर पूरा किया था, तो वो इल्तुतमिश ने किया था, जबकि जो निर्माण कार्य प्रारंभ किया था, स्टार्ट किया था, वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। इल्तुतमिश आपको पता होगा, इल्तुतमिश ने इक्ता व्यवस्था शुरू की थी, ये भी आपने याद रखना है। इल्तुतमिश ने इक्ता व्यवस्था शुरू की थी। इल्तुतमिश ने चांदी में टंका तथा तांबे के जितल का प्रचलन किया। उसने बगदाद के खलीफा से मान्यता प्राप्त की और ऐसा करने वाला भी प्रथम मुस्लिम शासक बना, ये भी आपने याद रखना है। उसने 40 योग्य तुर्क सरदारों के एक दल चालीसा का गठन किया, ये भी आपने याद रखना है। इल्तुतमिश ने क्या किया था? 40 योग्य तुर्क सरदारों के एक दल चालीसा, जिसे चहलगानी के नाम से भी जाना जाता है, उसका गठन किया था। इल्तुतमिश ने लाहौर की जगह क्या किया था? इल्तुतमिश ने लाहौर की जगह दिल्ली को राजधानी बनाया था। इल्तुतमिश के शासनकाल में मंगोल शासक चंगेज खान मंगवर्नी का पीछा करते हुए सिंधु नदी तक पहुंच गया था, ये भी आपने याद रखना है। क्या हुआ था? इल्तुतमिश के शासनकाल में मंगोल शासक चंगेज खान जो था वो मंगवर्नी का पीछा करते हुए सिंधु नदी तक पहुंच गया था। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका इल्तुतमिश होगा। चंगेज खा, खान के आक्रमण के समय दिल्ली सल्तनत का जो राजा था वो इल्तुतमिश था।
अगले प्रश्न में चलते हैं, दीवान ए आरिज विभाग किसने शुरू किया था? तो दीवान ए आरिज विभाग जो था वो बलबन ने शुरू किया था। ये सैन्य विभाग था, ये भी आपने याद रखना है। बलबन जो था वो गुलाम वंश का ही शासक था, ये आपको पता होगा। बलबन के बारे में थोड़ा हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। बलबन ने अपने विरोधियों की समाप्ति के लिए लौह एवं रक्त की नीति यानी कि खून का बदला खून का अनुपालन किया था। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि लौह लौह एवं रक्त की जो नीति थी वो किस शासक द्वारा चलाई गई थी, तो उसका जो अनुपालन किया था वो बलबन ने किया था। बलबन ने गद्दी पर बैठ बैठते ही चालीसा को नष्ट कर दिया था। चालीसा आपको पता है ये इल्तुतमिश ने इल्तुतमिश ने इसका गठन किया था। तो बलबन ने गद्दी पर बैठते ही चालीसा को नष्ट कर दिया था, ये भी आपने याद रखना है। और बलबन ने पारसी नव वर्ष की शुरुआत पर मनाए जाने वाले उत्सव नवरोज की भारत में शुरुआत की। तो ये क्वेश्चन हमने कई बार प्रीवियस वीडियोस में भी डिस्कस किया है कि नवरोज जो है, क्या नवरोज जो है उसकी शुरुआत किसने की थी? तो नवरोज की जो शुरुआत थी वो बलबन ने की थी। नवरोज है क्या? अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि नवरोज क्या है तो आपको पता है ये पारसी नववर्ष की शुरुआत पर मनाए जाने वाला ये उत्सव है जिसकी शुरुआत भारत में बलबन ने की थी। ये भी आपने याद रखना है। बलबन के दरबार में फारसी के प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो और, और अमीर हुस्न रहते थे, ये भी आपने याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका बलबन होगा। दीवान आरिज विभाग जो था वो बलबन द्वारा शुरू किया गया था। अगले प्रश्न पे चलते हैं, दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान कौन था, संस्थापक कौन था? तो आपको पता होगा दिल्ली सल्तनत का जो प्रथम सुल्तान था वो कुतुबुद्दीन ऐबक था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 एडी में दिल्ली सल्तनत की स्थापना की थी। तो कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। कुतुबुद्दीन पहले इसकी राजधानी लाहौर थी और बाद में दिल्ली बनी। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण कार्य प्रारंभ किया था। कुतुब मीनार का जो नाम है वो प्रसिद्ध सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर रखा गया। उसने भारत की प्रथम मस्जिद कुबत उल इस्लाम दिल्ली में और अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो था वो अजमेर में बनाया था। <clears throat> ये आपने याद रखना है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या किया था, उसने भारत में भारत की प्रथम मस्जिद कुबत उल इस्लाम <clears throat> दिल्ली में और अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है वो अजमेर में बनवाया था। और कुतुबुद्दीन ऐबक की जो मृत्यु हुई थी वो लाहौर में चौगान में पोलो खेलते हुए घोड़े से गिरकर हुई थी। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श यानी कि लाखों का दान देने वाला भी कहा जाता था, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारत की महिला पहली मुस्लिम महिला शासक कौन थी? तो रजिया सुल्तान जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। भारत की पहली महिला सुल्तान जो थी वो रजिया सुल्तान थी। रजिया दिल्ली की प्रथम व अंतिम महिला मुस्लिम शासक थी। रज, रजिया ने अबिसीनिया निवासी एक गुलाम मलिक जलालुद्दीन याकृत को अमीर आखुर अर्थात अश्वशाला प्रधान के पद पर नियुक्त किया था। ये भी आपने याद रखना है। इल्तुतमिश के एक पुत्र बहराम शाह ने अल्तुनिया व रजिया को हराकर उसका वध कर दिया था।
अगला प्रश्न है, कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने पूर्ण किया था? ये आप अभी हमने डिस्कस किया, तो इल्तुतमिश जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, रजिया सुल्तान जो थी वो किसकी पुत्री थी? वो इल्तुतमिश की पुत्री थी, ये भी हमने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, which Muslim ruler enforced a strict price control system during this time? तो अलाउद्दीन खिलजी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपको पता होगा अलाउद्दीन खिलजी जो था वो अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान था जिसने दक्षिण भारत में विजय पताका फहराई थी। अलाउद्दीन के दक्षिण भारतीय अभियान का नेतृत्व जो था वो सेनापति मलिक काफूर ने किया था। हजार दिनारी मलिक काफूर को अलाउद्दीन ने गुजरात से हजार दिनार में खरीदा था। उसने अपनी राजधानी सीरी को बनाया था। अलाउद्दीन खिलजी को द्वितीय सिकंदर भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, अमीर खुसरो किस राजा के दरबारी थे? तो वही अलाउद्दीन खिलजी के, के दरबारी थे, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, कौन सा शासक अपनी राजधानी दिल्ली से आगरा ले गया था? तो सिकंदर लोदी जो है उसने अपनी राजधानी दिल्ली से वो आगरा ले गया था। सिकंदर लोदी आपको पता होगा ये लोदी वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक था। सिकंदर लोदी ने भूमि मापन हेतु गज ए सिकंदरी नामक पैमाने का प्रचलन किया था। उसने 1504 ईस्वी में आगरा शहर की स्थापना की और 1506 ईस्वी में इसे अपनी राजधानी बनाया। सिकंदर लोदी जो था वो गुलरुखी के उपनाम से फारसी में कविताएं लिखता था। क्या करता था सिकंदर लोदी जो था वो गुलरुखी के उपनाम से फारसी में कविताएं लिखता था। अगला प्रश्न है, चौदहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में इब्न इब्न बतूता किस भारतीय सम्राट के दरबारी थे? तो वो मोहम्मद बिन तुगलक के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इतिहास में किसे बुद्धिमान मूर्ख शासक के रूप में जाना जाता है? तो मोहम्मद बिन तुगलक जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इतिहास में बुद्धिमान मूर्ख शासक जो है वो फिरोज मोहम्मद बिन तुगलक को कहा जाता है, ये भी आपने याद रखना है। आपको बताऊंगा मोहम्मद बिन तुगलक को इतिहास में एक बुद्धिमान मूर्ख शासक के रूप में जाना जाता है। इसने अपने जीवन काल के दौरान पांच ऐसे महत्वपूर्ण फैसले लिए जो विफल हो गए, जैसे कर वृद्धि हो गया, राजधानी का स्थानांतरण हो गया, सांकेतिक मुद्रा होगी, खुरासन अभियान हो गया, कराचिल अभियान हो गया। इन पांच फैसलों के लिए उस इसने अपने जीवन काल के दौरान पांच ऐसे महत्वपूर्ण फैसले लिए जो विफल हो गए थे, ये हमने डिस्कस कर लिए। जैसे कर वृद्धि हो गया, राजधानी का स्थानांतरण हो गया, सांकेतिक मुद्रा हो गया, खुरासन अभियान हो गया, कराची अभियान हो गया। और उसने कृषि के विकास के लिए दीवान ए कोही नामक विभाग की स्थापना की थी। अगले प्रश्न में चलते हैं, दिल्ली के किस, किस सुल्तान ने सिंचाई के लिए अनेक नहरें बनवाई थी? तो फिरोज शाह तुगलक जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। फिरोज शाह तुगलक ने दिल्ली के सिंचाई के लिए अनेक नहरें बनवाई थी। फिरोज शाह तुगलक जो था, फिरोज शाह ने हिसार, फिरोजाबाद, फतेहाबाद, फिरोज शाह कोटला, जौनपुर आदि नगरों की स्थापना की थी, ये भी आपने याद रखना है। फिरोज शाह तुगलक ने फतुहात ए फिरोज शाही नाम से अपनी आत्मकथा लिखी थी, ये भी आपने याद रखना है। फिरोज शाह तुगलक ब्राह्मणों पर जजिया लागू करने वाला पहला मुसलमान शासक था, ये आपने याद रखना है। फिरोज शाह तुगलक जो था वो ब्राह्मणों पर जजिया लागू करने वाला प्रथम मुस्लिम शासक था।
अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि इब्न बतूता कौन था? तो इब्न बतूता आपको पता होगा मोरक्को का ये इतिहासकार था जो भारत में आया था। अगला प्रश्न है खिराज क्या था? तो खिराज जो था वो हिंदुओं पर लागू भूमि कर था, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में है। आपके थोड़ा यहाँ से क्वेश्चन एक या दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो इनको हम थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना थी वो अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई थी। एक सेवानिवृत्त ब्रिटिश अधिकारी ए ओ ह्यूम ने अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन जो था वो दिसंबर अठारह सौ पचासी में बम्बई में हुआ था। व्योमेश चंद्र बनर्जी कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे, ये भी आपने याद रखना है। व्योमेश चंद्र बनर्जी जो थे वो कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे। डब्ल्यू सी बनर्जी भी कहा जाता है इन्हें, आपको पता होगा, आपने कंफ्यूज नहीं होना है। उनका पूरा नाम व्योमेश चंद्र बनर्जी था। दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस संघ का नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रख दिया गया था। कांग्रेस के प्रथम बम्बई अधिवेशन में कुल बहत्तर सदस्यों ने हिस्सा लिया था, ये भी आपने याद रखना है। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जिसका अधिवेशन पुणे में आयोजित होना था, लेकिन वहाँ पर अकाल पड़ जाने के कारण अधिवेशन जो था वो बम्बई में आयोजित किया गया था। अब थोड़ा कांग्रेस के जो प्रमुख अधिवेशन हुए थे उनके बारे में बात कर लेते हैं। कांग्रेस का जो प्रथम अधिवेशन हुआ था वो अठारह सौ पचासी में डब्ल्यू सी बनर्जी अध्यक्ष थे और बम्बई स्थान में हुआ था। बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। अब इम्पोर्टेंट फैक्ट जो है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के? तो बदरुद्दीन तैयबजी जो थे वो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मद्रास स्थान में, और अठारह सौ सतासी में ये अधिवेशन हुआ था। और प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष जो थे, प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष जो थे वो कौन थे? वो जॉर्ज यूले थे, ये भी आपने याद रखना है। जॉर्ज यूले जो थे वो प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे। और क्वेश्चन यहाँ से पूछा था कि प्रथम बार वंदे मातरम गाया गया था, कब गाया, गाया गया था? ये अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता अधिवेशन में, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम गाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है बंगाल विभाजन के बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको पता होगा बंगाल विभाजन उन्नीस सौ पाँच में हुआ था। थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। लॉर्ड कर्जन ने बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को बंगाल विभाजन की घोषणा की, जो सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच से प्रभावी हो गया। बंगाल विभाजन के विरोध में पूरे बंगाल में आंदोलन प्रारंभ हुआ, जिसमें स्वदेशी तथा बहिष्कार को हथियार बनाया गया। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपने याद करना है कि बंगाल विभाजन के विरोध में पूरे बंगाल में आंदोलन प्रारंभ हुआ था, जिसमें स्वदेशी तथा बहिष्कार को हथियार बनाया गया। उन्नीस सौ पाँच को कांग्रेस के बनारस अधिवेशन में स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन का अनुमोदन किया गया, ये आपने याद रखना है। सुरेंद्रनाथ टैगोर ने इसी समय पर अमार सोनार बंगला नामक गीत लिखा, जो वर्तमान में बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान है।
क्या किया था रविंद्रनाथ टैगोर ने? इसी समय अमार सोनार बंगला नामक गीत लिखा, जो अभी प्रेजेंट में बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान है। और बांग्लादेश की जो राजधानी है वो आपने कमेंट सेक्शन में बतानी है कि बांग्लादेश की राजधानी का नाम क्या है। अगला है, कर्जन ने कांग्रेस लड़खड़ाकर गिर रही है, भारत में रहते हुए मेरी इच्छा है कि उसे शांतिपूर्वक मरने में मदद कर सकूं। तो कर्जन ने कहा था कि कांग्रेस लड़खड़ा गिर, कर गिर रही है, भारत में रहते हुए मेरी इच्छा है कि उसे शांतिपूर्वक शांतिपूर्वक मरने में मदद कर सकूं, ये लॉर्ड कर्जन ने कहा था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हमने फैक्ट डिस्कस किए जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और बंगाल विभाजन के बारे में थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, कौन सा मुगल शासक जो है पढ़ने और लिखने की कला से अनभिज्ञ था? Which Mughal ruler was ignorant of the art of reading and writing. तो कौन सा मुगल शासक जो था वो पढ़ने और लिखने की कला से अनभिज्ञ था, वो नहीं जानता था। क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, अकबर जो था। अकबर जो था वो पढ़ने लिखने की कला से अनभिज्ञ था। अब बात करते हैं अकबर के बारे में। आपको पता होगा अकबर का जो जन्म हुआ था, अकबर का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो अकबर का जन्म जो था वो पंद्रह सौ बतालीस में अमरकोट में हुआ था। अकबर का राज्याभिषेक पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में कालानौर में हुआ था। उसने सिंहासन पर बैठते ही उसने बैरम खान की सहायता से पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत के दूसरे युद्ध में हेमू विक्रमादित्य को हराया था। पंद्रह सौ छिहत्तर में पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी के प्रसिद्ध युद्ध में अकबर के सेनापति राजा मानसिंह ने, ने मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप को पराजित किया था, ये भी आपने याद रखना है। पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने सभी धर्मों के उत्तम सिद्धांतों को लेकर तौहीद ए इलाही और या दीन ए इलाही नामक नए धर्म की स्थापना की थी। अकबर के दरबार में नवरत्न के नाम से प्रसिद्ध नौ व्यक्ति जो थे वो बीरबल, एक बीरबल, मानसिंह, फैजी, टोडरमल, अब्दुल रहीम खान खाना, अबुल फजल, तानसेन, भगवान दास और मुल्ला दो प्याजा थे। दीन ए इलाही स्वीकार करने वाला प्रथम और अंतिम हिंदू शासक जो था वो बीरबल था, ये भी आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसमें बोला गया है कि मराठा प्रमुख संभाजी को किसके शासनकाल के दौरान फांसी दी गई थी? The Maratha chief Sambhaji was executed during the reign of. तो मराठा प्रमुख संभाजी को किसके शासनकाल के दौरान फांसी दी गई थी? इस क्वेश्चन का जो टेन क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, औरंगजेब जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपको पता होगा संभाजी जो था शिवाजी की मृत्यु के बाद उनके दो पुत्रों संभाजी और राजा राम के मध्य उत्तराधिकार का विवाद खड़ा हो गया। संभाजी 20 जुलाई 1680 को सिंहासन पर बैठा था और उसे संभाजी को किसके शासनकाल के दौरान फांसी दी गई थी? उन्हें औरंगजेब के शासनकाल के दौरान फांसी दी गई थी। अगला प्रश्न है, गांधार शैली के मूर्तियों पर इनका प्रभाव प्रतिबिंब होता है। Sculptures of the Gandhara school reflect the influence of the. तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, यूनानी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह पे चलते हैं। ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर बारह में बोला गया है कि दिल्ली में जामा मस्जिद का जो निर्माण था वो किसने करवाया था? Jama Masjid in Delhi was built by. तो दिल्ली में जो जामा मस्जिद है उसका जो निर्माण है वो किया गया था किसके द्वारा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, शाहजहां जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट निकलता है कि ये पॉइंट है, ये आपने नोट कर लेना है कि शाहजहां ने आगरा में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था और दिल्ली में दिल्ली में जो जामा मस्जिद है उसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था, बल्कि दिल्ली के लाल किले में जो स्थित मोती मस्जिद है उसका निर्माण औरंगजेब ने करवाया था। शाहजहां आगरा की जो मोती मस्जिद थी उस मोती मस्जिद का जो निर्माण था वो शाहजहां ने करवाया था, जबकि दिल्ली के लाल किले में जो स्थित मोती मस्जिद है उसका निर्माण औरंगजेब ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में प्रसिद्ध कवि कौन था? The famous poet in the court of the Alauddin Khilji was. तो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में जो प्रसिद्ध कवि था वो कौन था? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, अमीर खुसरो जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इन्हें तोताए हिंद के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, भारत की यात्रा करने वाला प्रथम विद्वान निम्न में से कौन सा था? Who among the following scholars was the first to visit India. तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, फाहियान जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। पुष्यभूति वंश का शासन यहाँ पर था, पुष्यभूति डायनेस्टी रूल्ड ओवर। तो पुष्यभूति वंश का जो शासन था वो कहाँ पर था? क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। थानेश्वर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। पुष्यभूति वंश की जो स्थापना थी वो हर्षवर्धन द्वारा की गई थी। उसने राजधानी थानेश्वर, जिसे हर्षवर्धन ने कन्नौज स्थानांतरित किया था। हर्ष के नाटक जो थे वो नागनंद हो गया, रत्नावली हो गया, प्रियदर्शिका हो गया और हर्ष के दरबारी बाणभट्ट ने हर्ष चरित चरित और कादम्बरी की रचना की थी। चीनी यात्री हेनसांग ने हर्ष के शासनकाल के दौरान भारत की यात्रा की थी, ये भी आपने याद रखना है। और पुल पुलकेशिन द्वितीय पुलकेशिन केशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में हर्षवर्धन के नर्मदा तट पर चालुक्य शासक से पराजित होने का उल्लेख मिलता है। इस वीडियो को लास्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? Which was the first newspaper published in India. तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, बंगाल गजट जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो प्रीवियस HPPSC Shimla और HPPSC Hamirpur के एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स इन क्वेश्चंस के आपने शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो thank you friends.